नमस्कार दोस्तों, welcome to pk classes. दोस्तों आज मैं आपके लिए Fluid Mechanics पर पूछे जाने वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं जो आपको समझाऊंगा, जो कि हमारे different competitive exam also rgpv online exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। तो दोस्तों Fluid Mechanics पार्ट थ्री, इसके पहले दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। ये पार्ट थ्री है जिसमें हमारे Fluid Mechanics के सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आज आपको बताने जा रहा हूं। तो आइए दोस्तों, क्वेश्चन फर्स्ट, हमारा जो क्वेश्चन फर्स्ट है आज का, during opening of valve in a pipeline the flow is. जब हम किसी भी पाइपलाइन के वाल्व को खोलते हैं तो खोल, खोलने के दौरान जो फ्लो होता है वो किस प्रकार से होता है? Steady, uniform, unsteady, laminar. तो दोस्तों हम जानते हैं कि जब भी हम पाइप के वाल्व को ओपन करते हैं, खोलते हैं, तो उस दौरान जो फ्लो होता है वो अनस्टडी फ्लो होता है। अनस्टडी, अनस्टडी का मतलब है जिसके पैरामीटर्स टाइम के रिस्पेक्ट में क्या होते हैं, चेंज हो जाते हैं। जैसे वेलोसिटी हो गई, प्रेशर हो गया, डेंसिटी, तो ये हमारे जब चेंज होंगे तो ये क्या होगा, अनस्टडी फ्लो कहलाएगा। तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों हो जाएगा option C, unsteady. Rotameter is a device use to measure. जैसे कि दोस्तों हम जानते हैं फ्लूइड्स में venturimeter, rotameter, pitot tube, orifice meter, ये हमारी कुछ मेजरिंग डिवाइस होती हैं जिनके सबके अलग-अलग फंक्शंस होते हैं। तो रोटामीटर है जो ये किसको मेजर करते हैं, फ्लो के लिए। किसके लिए मेजर करते हैं रोटामीटर से? फ्लो के लिए। वेंचुरीमीटर का भी उपयोग किसके लिए करते हैं? डिस्चार्ज को या फ्लो को, रेट को मापने के लिए। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। दोस्तों hot wire anemometer is use to measure. Hot wire anemometer is use to measure. Hot wire anemometer का उपयोग हम किसको मापने में करते हैं, किसको मेजर करते हैं? Gas velocities. Right option है ऑप्शन सी। किसको मेजर किया जाता है? Gas velocities. Gases की जो वेलोसिटीज होती है इसके लिए हम किसमें मापते हैं, किसकी सहायता से? हार्ट वायर एनोमोमीटर की सहायता से मापते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है the two important force for a floating body. जब हमारी कोई भी बॉडी फ्लोट करती है, फ्लोट मतलब तैरती है, पानी में तैरना, फ्लोट करना, तो इसमें दो इंपॉर्टेंट कौन से फोर्स हैं जो कि लगते हैं? तो राइट है option B, buoyancy and gravity. ये दो फोर्सेस हैं जो कि इंपॉर्टेंट है फ्लोटिंग बॉडी के लिए, बॉयंसी एंड ग्रेविटी। तो दोस्तों जो भी छात्र चैनल पर फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको मिल सके। इसके अलावा आरजीपीवी जितने भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस होते हैं आपके एग्जाम से संबंधित या आप लोगों के लिए, वो भी आपको समय से मिल पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, Question number fifth, fifth number का क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है ratio of inertia force to elastic force is known as. अब ये हमारे डायमेंशनल नंबर से क्वेश्चन है। डायमेंशनल नंबर में ratio of inertia forces to elastic forces is known, इसको हम किसके नाम से जानते हैं? Froude number, Weber number, Reynold number या मैच नंबर। तो दोस्तों रेशो जो inertia force upon elastic force है, ये हमारा क्या कहलाता है? मैच नंबर। इसको हम किस नाम से जानते हैं? Mach number. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, kinematic viscosity is equal to, kinematic viscosity is equal to क्या होता है? Dynamic viscosity upon density, means mu upon rho. Mu upon rho जो होता है दोस्तों, ये हमारा क्या कहलाता है? Kinematic viscosity. ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Metacentre height is the distance between the metacentre of metacentre and किसके बीच की डिस्टेंस होती है? Centre of gravity. Right option है इसका दोस्तों option C, centre of gravity. Metacentre height is the distance between the metacentre and centre of gravity. Okay दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Pitot tube is use to measure, जो पिटोट ट्यूब होती है, अब एक क्वेश्चन आ गया देखो, pitot tube is use to measure, pitot tube का हम किसको मापने में यूज करते हैं? जो कि हमारी एक एल शेप टाइप की होती है, जो पाइप में ओपन होती है बीच में एल शेप की, अब इससे पानी फ्लो होके जाता है, तो इससे हम किसको मेजर करते हैं? वेलोसिटी। क्योंकि जो वेलोसिटी पिटोट ट्यूब से मेजर करते हैं वो क्या होती है? Under root two G H, under root two G H. H मतलब होता है हेड, कितना पानी इस ट्यूब्स में, पिटोट ट्यूब्स में राइज किया। ओके दोस्तों, तो राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा option D, velocity, correct option. Ninth number question, velocity distribution in the turbulent boundary layer flow, boundary layer follows following law. जो हमारा वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन है टर्बुलेंट बाउंड्री लेयर में, वो किस लॉ को फॉलो करता है? Logarithmic. Option C is correct दोस्तों, किसके लिए? लॉगरिथमिक के लिए फॉलो करता है। Bernoulli's theorem deals with the conservation of, जैसे कि दोस्तों हम जानते हैं Bernoulli equation deals with the conservation of क्या? Energy. Continuity equation, mass a energy. तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी, एनर्जी। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
In in immersed body centre of pressure is, in in immersed body centre of pressure is क्या होता है इमर्स्ड बॉडी के लिए? इमर्स्ड का मतलब डूबी हुई, किसी भी पानी में डूबी हुई बॉडी है तो in in immersed body centre of pressure is below the centre of gravity. Right option क्या हो जाएगा दोस्तों? Below the centre of gravity. किसमें? इमर्स्ड बॉडी के लिए सेंटर ऑफ प्रेशर है जो, वो क्या होता है? Below the centre of gravity के नीचे होता है pressure. Okay, one stroke is equal to, अब दोस्तों यहाँ पे हम फ्लूइड्स में देखते हैं, प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड्स जब पढ़ते हैं, हमारी इसकी जो यूनिट होती है पॉइज में भी दी होती है, सेंटी स्ट्रोक में भी दी होती है और स्ट्रोक में भी दी हो सकती है, सेंटी पॉइज भी हो सकती है। तो ये ध्यान रखना है कि one stroke is equal to कितना होता है? Ten to power minus four metre square per second. Right option इसका क्या है? Option B, ten to power minus four metre square per second. Okay दोस्तों, next question, the stress strain relation of the Newtonian fluid is. Newtonian fluid वो फ्लूइड होता है जो हमारा न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी को फॉलो करता है, जिसमें shear stress directly proportional to shear strain होती है, वो हमारा क्या है? न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी होता है। तो उसी लॉ को ये फॉलो करता है, इसलिए इसमें जो हमारा है स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशन वो लीनियर होता है। कैसा दोस्तों? Linear. Option A is correct. तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि चैनल यदि आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बहुत अच्छे अच्छे आपके सब्जेक्ट से संबंधित एमसीक्यू एंड आपके थ्योरेटिकल वीडियो pk classes में मिलेंगे आपको। क्वेश्चन नंबर 14 देखेंगे दोस्तों। 14 नंबर का जो क्वेश्चन है, the discharge, the discharge हमारा ट्रायंगुलर नोच इज. अब ये नोच एंड बियर्स का क्वेश्चन आ गया है कि जो हमारी डिस्चार्ज है ट्रायंगुलर वियर में वो क्या होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एच की power five by two. Right option directly proportional. The discharge over a triangular notch is, discharge किसके प्रोपोर्शनल होता है? Direct Q is proportional to H की power five by two, H is the head. तो राइट ऑप्शन क्या है? D. Okay, the body will float float if the force of buoyancy is dash dash the weight of the liquid displayed. Means the body will float. कोई भी बॉडी है तब फ्लोट होगी, तब बहेगी, तैरेगी, यदि force of buoyancy is dash dash the weight of the liquid displaced. क्या हो जाएगा? More than, force of the buoyancy is more than the weight of the fluid displaced. Right option क्या है इसका? सी। राइट ऑप्शन क्या है दोस्तों? C. The density of water is 1000 KG per metre cube at, जो वाटर की डेंसिटी होती है 1000 केजी पर मीटर क्यूब एट 4 डिग्री, जो कि अक्सर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछ लिया जाता है। आप कोई भी कॉम्पिटेटिव की बुक रेफर करेंगे तो ये क्वेश्चन आपको हर जगह मिलेगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है दोस्तों, सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन है, a vessel of four metre cube contain oil. ये कोई वेसल है, सिलेंडर है, four metre cube contain oil which weight thirty kilo newton, the specific weight of the oil is. अभी आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो इसके लिए आपको मालूम होना चाहिए four metre cube, metre cube इसकी वॉल्यूम की यूनिट है, तो वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड दिया है फोर मीटर क्यूब एंड जो वेट दिया हुआ है वेट ऑफ द फ्लूइड वो thirty kilo newton. Specific weight small gamma या रो इक्वल होता है weight of the fluid to the volume of the fluid. तो इसमें आप यहाँ से कर लोगे, वेट है थर्टी किलो न्यूटन, तो thirty into ten की पावर इंटू थ्री, क्योंकि किलो को न्यूटन में चेंज करोगे तो वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे और फोर से डिवाइड करेंगे, तो ये हमारा चार सत्ते अट्ठाईस seven point five kilo newton per metre cube निकलेगा। ओके दोस्तों, इस तरह से हम स्पेसिफिक वेट की प्रॉपर्टी को लगा के कैलकुलेट कर लेंगे seven point five kilo newton per metre cube, right. Next, according to equation of continuity, जैसे कि हम फ्लूइड्स में कंटिन्यूटी इक्वेशंस और बर्नौली इक्वेशन का बहुत ज्यादा रोल होता है, तो कंटिन्यूटी इक्वेशन के अकॉर्डिंग क्या होता है, A one V one equal A two V two, क्योंकि यदि हम इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड्स की बात करेंगे तो इनकम्प्रेसिबल में जो डेंसिटी है वो क्या होती है, कांस्टेंट होती है, तो कैंसिल, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा A one V one equal A two V two. Okay, last question देखेंगे आज का, one poise is equal to, ये आ गया यहाँ पे poise, one poise is equal to कितना होता है, one by ten newton second per metre square. तो टेन से डिवाइड करोगे वन के लिए कितना आएगा, zero point one newton second per metre square. Right option इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, ए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट्स में बताएंगे आप लोग कि वीडियो अच्छा लगा है, और भी क्वेश्चन हम आपको बनाएंगे, और वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.